जब भी हम बाहर खाना खाने जाते हैं तो हम एक मिस्सी रोटी तो ज़रूरी ऑर्डर करते हैं, इतनी टेस्टी लगती है खाने में। तो इसलिए आज मैं आपको वही मिस्सी रोटी घर में बनाना बता रही हूँ। बिल्कुल आसान तरीके से एकदम तंदूर वाली मिस्सी रोटी हम घर में बना के तैयार करेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने ले लिया ये आधा कप गेहूँ का आटा, जो हम रोज़ गेहूँ का आटा खाते हैं ये वही है। और उसके बाद में मैं इसमें डाल दूँगी एक कप से थोड़ा सा कम ये बेसन। अब एक बारीक मैंने प्याज काट लिया था वो इसमें हम डाल देंगे। दो हरी मिर्च काट ली थी वो भी इसमें डाल देंगे, थोड़ी सी डाल देंगे इसमें हम कसूरी मेथी, हल्दी डाल देंगे इसमें, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा मैं डाल दूँगी इसमें भुना हुआ जीरे का पाउडर। उसके बाद में यहाँ पे मैंने धनिया और सौंफ का पाउडर लिया था वो इसमें डाल दिया। थोड़ा सा नमक डाल देंगे और थोड़ा सा मैं डाल दूँगी इसमें हरा धनिया। और सब चीज़ों को बढ़िया से एक बार हम अच्छे से मिला लेंगे। एकदम बढ़िया से मिलाने के बाद में हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी और एकदम बढ़िया सा मुलायम सा आटा लगा के हम कर लेंगे तैयार। एकदम इस तरह से आटा लगा लेना और उसके बाद में इस आटे को हम 10 मिनट के लिए रख देंगे ढक के। और 10 मिनट के बाद में एक बार हम आटे को अच्छे से फिर दो चार बार इस तरह से गूँथ लेंगे, जिससे बढ़िया से हमारा आटा एकदम चिकना आटा हो जाए बनके तैयार। और ये देखिए आटा मेरा बढ़िया से हो गया है तैयार। उसके बाद में हम इसमें से एक लोई तोड़ लेंगे। मिस्सी रोटी हमेशा हल्की सी मोटी होती है तो एक बड़ी सी लोई इसमें से तोड़ लेना और उसके बाद में हम इसे सूखे आटे में लगा लेंगे लोई को। और उसके बाद में बिल्कुल हल्के हाथ से हम इसे बेलना है। तो बेलने से पहले एक साइड में रोटी पे हम लगा लेंगे थोड़ा सा ये हरा धनिया और जिधर से हमने हरा धनिया लगाया है उसकी दूसरी साइड वाले पे हम लगाएंगे पानी। तो इसको इस तरह से हम पलट लेंगे और दूसरी साइड में हम पानी लगा लेंगे। पानी लगाने के बाद में हम इसे तवे पे डालना है और जिस साइड में हमने पानी लगाया उस साइड में हमें इसे तवे पे डालना है। तो यहाँ अच्छे से मैंने रोटी पे लगा लिया पानी और मैं डाल दूँगी इसको तवे पे। गैस की आंच को एकदम मीडियम रखना है। ये मिस्सी रोटी इतनी बढ़िया बन के तैयार होगी। तो जब भी आपका मन करे बाहर खाना खाने का तो आप घर पे ही इस मिस्सी रोटी को बनाकर खाइए। किसी भी सब्जी के साथ में खाएंगे एकदम मज़ेदार लगेगी। तो जब एक तरफ से अच्छे से सिक जाएगी तो हम तवे को इस तरह से पलट कर बढ़िया से आंच पे सेक लेंगे अपनी ये मिस्सी रोटी। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया, कितनी खस्ता रोटी हमारी होगी बन के तैयार। ऊपर से हम या बटर लगा लें या घी लगा लें, यहाँ पे मैंने घी लगा लिया इसमें। और ये देखिए कितनी मज़ेदार रोटी होगी हमारी बन के तैयार। तो आप खाइए जब भी आपका मन करे। इतनी बढ़िया, इतनी टेस्टी बन के तैयार हुई ये रोटी। और ये देखिए मैं इसको खाऊंगी पनीर के साथ, एकदम मज़ेदार रोटी बन के तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी बनी हुई रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे को चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक और शेयर करना ना मिले भूले। Thank you.